तो दोस्तों आ गए मैं एक और share market की इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। IPO के बारे में ही आज की भी वीडियो में बताया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए। लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों आप लोगों से, जो लोग share market की videos आगे चाहते हैं रेगुलर आती रहे, उन लोगों से रिक्वेस्ट है videos को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि videos में व्यूज़ बहुत कम आते हैं, आप लोगों को भी पता होगा, लाइक भी बहुत ज़्यादा कम आते हैं। तो आप लोग videos तो देख लेते हो लेकिन लाइक नहीं करते और ना ही videos को शेयर करते हो। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि share market की videos ज़रूर सभी के साथ शेयर करें। यदि आप भी जो है share market में इन्वेस्ट करना चाहते हो, सीखना चाहते हो, तो वीडियो आगे देखते रहिए और हमारी पूरी playlist की लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में रखी हुई है। तो चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में IPO के बारे में क्या बताया गया है। और टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप आप लोगों के लिए अवेलेबल है, about page में विजिट करें। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं, तो वो भी about page में विजिट करके अपने ग्रुप में जुड़ सकते हैं। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को।
चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
स्टडी ऑफ share market की इस सीरीज़ में मैं अजय साल्वे आप सभी का स्वागत करता हूं। ये जो वीडियो है आज का हमारा, जहाँ तक मेरा जो है वो दिमाग कहता है, मेरी याददाश्त कहती है कि ये वीडियो नंबर 16 है, तो इसका मतलब 15 वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं। तो अगर आप पहली बार इस सीरीज़ का ये वीडियो देख रहे हैं तो आपसे निवेदन है कि आप इस playlist को पूरी तरह से देख लें। आपके काम के कई सारे वीडियो हमारी इस playlist में हो सकते हैं डेफिनेटली। आज का हमारा क्या टॉपिक है वीडियो का, इससे पहले मैं आपको जो है पिछले वीडियो में पूछे गए कुछ क्वेश्चंस के बारे में बता दूं और बनती कोशिश उनके आंसर कर दूं। श्रीमान नारद कुमार जी पूछते हैं कि मैंने stock market से जो है अभी तक कितना कमाया है। तो सर, Jitu Raj जी से ना पचास साठ रुपये कम ही कमाया मैंने। तो आप जो है जब भी Jitu Raj जी लाइव आए, है ना, आने का है, थोड़ा सा नाटक कर रहे हैं, लेकिन जब भी लाइव आए ना, आप है ना इस मौके को लपक लेना एकदम और पूछ लेना इनसे कि इन्होंने अभी तक stock market से कितना कमाया है, और जो ये बता देंगे इसमें से पचास साठ रुपये जो है आप माइनस कर देंगे, है ना, तो वो मेरी कमाई आ जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नीलेश नायक सर का, एक नहीं दो दो क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या सुझाव कह सकते हैं। एक तो ये कि ये बोल रहे हैं कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस को ब्रीफली जो है डिफाइन करना है, तो सर ब्रीफली अगर इसको डिफाइन करना है तो डेफिनेटली एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो हो भी सकता है, दो लगेंगे इसके लिए, तो थोड़ा सा आपको प्रतीक्षा करना होगा। इसके अलावा आप जो है वो ASBA के विषय में जानकारी चाहते हैं, जानना चाह रहे हैं, तो ASBA भी अच्छा खासा टॉपिक है, इस पर भी एक वीडियो डेफिनेटली है। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। अच्छा, आम के आम गुठलियों के दाम, ये कहावत तो सुनी ही होगी आपने। भाई share market में मतलब जो सीरीज चल रही है इसमें ऐसा कुछ है क्या जिसमें आम के आम या गुठलियों के दाम कहावत कहीं पर सार्थक होती है? तो डेफिनेटली इस प्रक्रिया में जो आज हम बताने वाले हैं आपको इस वीडियो में, ये जो कहावत है काफ़ी हद तक सार्थक होती है इसके साथ। तो क्या है आज का हमारा topic? ASBA. ASBA means A S B A. ASBA का फुल फॉर्म अगर हम देखें तो application supported by blocked amount पूरा हो जाता है ASBA या ASBA। किस चिड़िया का नाम है ये? तो जिन्होंने क्वेश्चन पूछा है उन्हें तो पता ही होगा कि ये किस चिड़िया का नाम है, बाकी जिनको नहीं पता मैं बता देता हूँ। ASBA यानी कि application supported by blocked amount, ये जो है एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत हम आ, जो है IPO या FPO के लिए अप्लाई कर सकते हैं, है ना। यार वैसे तो जो ट्रेडिंग अकाउंट या डीमेट अकाउंट होते हैं अप्लाई तो हम उनसे भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पर इसकी इतनी महत्वता क्यों है? पहले तो मैं बता दूं कि ट्रेडिंग अकाउंट या डीमेट अकाउंट से जब हम अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली उससे भी हमारे पास ऑप्शंस तो है अप्लाई करने के लिए, है ना। लेकिन कई सारी केसेस में ना पैसा कट जाता है हमारा, यानी कि जब हम अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के बाद जो हमारे पास रिक्वेस्ट आती है यूपीआई से, तो बैंक है ना उसके लिए हमारा हमें जो है वो चार्ज करती है। इनफैक्ट चार्ज नहीं, जितना अमाउंट जो है वो रिक्वेस्ट आता है उतना अमाउंट जो है वो काट लेती है, है ना। तो लेकिन ये ASBA में ना आपका कोई भी पैसा नहीं कटता।
तब तक नहीं कटता जब तक आपको या तो शेयर अलॉट नहीं हो जाते, इनफैक्ट तब तक ही नहीं कटता जब तक आपको शेयर अलॉट नहीं हो जाते, है ना। इसमें क्या होता है कि आपका सारा का सारा अमाउंट जितना रिक्वेस्ट किया गया है एप्लीकेशन के लिए IPO या एफपीओ की, उतना ब्लॉक कर लिया जाता है। सपोज़ चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये किसी भी कंपनी के IPO को अप्लाई करने के लिए आपको आवश्यकता है, तो यूपीआई से जब आप रिक्वेस्ट करते हैं तो आपका कुछ बैंक के कुछ बहुत ही माइनर सी क्वांटिटी है जो कि आपका अमाउंट ब्लॉक कर देती है। लेकिन बहुत सी बैंक्स ऐसी भी है including S B I, Indian Overseas type, जो आपका जो अमाउंट है वो डेबिट कर लेती है, है ना। अच्छा, अब अमाउंट ब्लॉक कर दिया या अमाउंट डेबिट कर दिया, इसमें क्या दोनों ही कंडीशन में आप पैसा अपना यूज़ तो कर ही नहीं सकते। लेकिन ब्लॉक में ये आपको बेनिफिट मिलता है कि मान के चलिए, मान के क्या चलिए, ये तो सभी जानते हैं कि आपको आपके अकाउंट के मेंटेनेंस के लिए एक बैलेंस की जो है वो एक सीमित मात्रा में, कुछ मात्रा में बैलेंस को ज़रूरी है आप अपने अकाउंट में रखें मेंटेनेंस के लिए। जैसे कुछ बैंक्स एक हज़ार रुपये मिनिमम रखवाते हैं, कुछ बैंक्स दो हज़ार, कुछ तीन हज़ार, कुछ पाँच हज़ार, बड़े बड़े बैंक्स दस दस हज़ार रुपये भी रखवाते हैं, है ना, आई सी आई सी आई टाइप। तो अब क्या, अब होता ये है कि जब आप ब्लॉक कर लेते हैं तो क्योंकि आपका पैसा आप ही के खाते में है तो आपको जो है अलग से मेंटेनेंस का टेंशन नहीं है, है ना, अकाउंट के मेंटेनेंस का। ठीक है, आप यूज़ दोनों ही कंडीशन में नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ आपको अकाउंट के मेंटेनेंस से बचने के लिए मिल गया है ना, कि आप अलग से जो है वो एटलीस्ट दस हज़ार रुपये छोड़े या पाँच हज़ार रुपये छोड़े या तीन हज़ार या एक हज़ार रुपये छोड़े। लेकिन यदि आपके पास पंद्रह हज़ार रुपये है और आपका एस बी आई या और भी ऐसी किसी बैंक में है अकाउंट जहाँ से आप यू पी आई से पेमेंट कर रहे हैं, तो अगर उसने आपका अमाउंट डेबिट कर लिया और आपका यही, जैसा कि मैंने आपको बताया कि चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का अगर आपको पेमेंट करना था तो एक सौ पचासी रुपये बचता है, यानी कि मेंटेनेंस के लिए जितना बैलेंस चाहिए था उसमें से आपका पैसा लेस हो गया। अब लेस हो गया तो आपको इसके लिए पेनल्टी देनी होगी, है ना। तो अच्छा, दोनों ही केसेस में ना बैंक्स पैसे ना अपने ही पास रख रहा है। हालांकि जब शुरुआत हुई थी ये IPO अप्लाई करने की, जब नया नया सेबी जो है वो शुरू हुआ था 1991, 1993, जो भी 1993 के बाद, तो काफ़ी जटिल प्रक्रिया होती थी। अलग से बैंक में जो है वो चेक्स दिए जाते थे उस कंपनी के नाम से जिसका आपको IPO लेना है। फिर बैंक जो है वो अपने हमारे अकाउंट में से जो है वो उतना पैसा डेबिट कर लेते था और उसके बाद उस कंपनी के अकाउंट में क्रेडिट करता था। बहुत लंबी प्रक्रिया चलती थी और कई बार जो है वो हमारा पैसा रिफंड भी नहीं आता था। ऐसा जो है वो जैसा कि मेरी स्टडी कहती है उसके अकॉर्डिंग ऐसा कहा गया है। तो उस चीज़ को सरल करने के लिए एक जनवरी सन 2016 से ASBA हर IPO के लिए मैंडेटरी कर दिया गया, यानी कि आ, आपको किसी भी कंडीशन में मतलब कंपनी को ASBA से जो है वो IPO जो है वो बिड लेनी ही पड़ेगी, है ना। अब इसमें होता क्या है, पहले तो आ, हर किसी बैंक को ASBA जो है वो अलाउ नहीं है, है ना। ASBA के अंतर्गत जो है सारे बैंक्स जो है वो ये सुविधा आपको प्रोवाइड नहीं करती। कुछ लिमिटेड बैंक्स ही है, जैसे पंजाब नेशनल बैंक्स, इसके अलावा I D F C sorry H D F C और S B I, I C I C I, है ना, यूको, काफ़ी सारे बैंक्स हैं। एक साथ तो मैं आप सभी को अभी इस वीडियो में बता भी नहीं पाऊँगा, याद भी नहीं मुझे, क्योंकि आ, मैं तो यूपीआई से ही पेमेंट करता हूँ। चलिए, अच्छा, ASBA से होता ये है कि आप सपोज़ किसी एप्लीकेशन से जिसमें कि ASBA से पेमेंट करने की जो सुविधा है, आ, आप उसमें थोड़ा सा जटिल है, है ना। पहले तो आप उसमें बेनिफिशियरी जोड़ दो, उसके बाद उस बेनिफिशियरी के साथ आप कभी भी IPO अप्लाई करो। हालांकि वो एक बार ही बेनिफिशियरी जोड़ना होता है। अगर मैं कोटक महिंद्रा के हिसाब से बताऊं तो एक बार आपको बेनिफिशियरी को जोड़ना है, उसके बाद आप कभी भी उसके थ्रू जो है वो IPO अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, IPO अप्लाई में क्या-क्या करना होगा, एक तो ये कि सबसे पहले आपको चूज़ करना होगा कि आपको आपका डिपॉजिटरी कौन है। डिपॉजिटरी मतलब ये कि आपका डीमैट अकाउंट किसके साथ है, किसके साथ है से तात्पर्य आपको पता है। दो कंपनियां इंडिया में डिपॉजिटरी का जो है वो काम करती है मुख्यतः। एक तो NSDL, नाम सुना होगा आपने, एन एन पी एस का भी। तो एक तो NSDL है, इसके अलावा CDSL है। जनरली हमारे जितने भी ब्रोकर्स हैं उनका CDSL के साथ ही टाइप है। और ये सारी सिक्योरिटीज़ जो हमारी होती है डीमैट अकाउंट वाली, जितने भी स्टॉक्स होते हैं वो उसमें जाके हमारे डिपॉजिट होते हैं। तो आई थिंक सभी के पास जो है वो CDSL का अकाउंट होगा। तब आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको सपोज़ आपका सी डी एस एल है तो आप सी डी एस एल को चूज़ करेंगे। देन अगर आप जो है वो किसी बैंक के ASBA से विशेषकर कर रहे हैं अप्लाई, तो उसमें ना एक ऑप्शन आपको मिलता है। सपोज़ आप कोटक महिंद्रा से ही कर रहे हैं तो ये पहला ऑप्शन तो आपको आएगा कि कोटक महिंद्रा बैंक, या सेकंड वाला आएगा अदर, तो आपको यहाँ पर अदर चुनना है। उसके बाद आपने अपना डिपॉजिटरी चुन लिया। उसके बाद आपको आपका डी पी I D या क्लाइंट आईडी डालना है, जो कि 16 डिजिट का होता है, है ना। वो आपके जो है वो जो भी आप ब्रोकर यूज़ करते होंगे, लाइक एंजल ब्रोकिंग या अपस्टॉक या फिर फाइव पैसा, है ना, इन इनमें ना आपको मिल जाएगा। अब यहाँ से आप उनको कॉपी करेंगे और यहाँ पर लाकर पेस्ट कर देंगे, या तो याद कर लीजिए और फिर लिख दीजिए, ज़रा ट्रिकी हो गया ना। उसके बाद जो है वो आप पेमेंट कर सकते हैं, आपका अमाउंट ब्लॉक हो जाता है। ओके, अब आपका अमाउंट ब्लॉक हो जाता है तो इसमें इंटरेस्टिंग ये है, मैंने क्यों कहा था आम के आम और गुठलियों के दाम, क्योंकि आपका पैसा एक तो ब्लॉक हो गया, ओके, और मेंटेनेंस का भी आपको जो अब कोई टेंशन नहीं है, ब्लॉक भी हो गया तो पैसा आप ही के पास है, यानी कि आपके बैंक के ही पास है, ठीक है। अब एक इसमें प्लस पॉइंट और मिल जाता है, एक और फ़ायदे वाली बात ये है कि आपको इस पे इंटरेस्ट भी, जो भी आपके सेविंग अकाउंट पर इंटरेस्ट मिलता है वो आपको इस पर मिलेगा। ओके, तो ये है ASBA के फ़ायदे। अगर आप ऑफलाइन चाहे तो ऑफलाइन भी, यानी कि अगर ऐसा है कि आपके पास केवल डीमेट अकाउंट ही है, कई सारी you know banks specially या कुछ कंपनियां ऐसा होती, ऐसी होती है कि आपको ना डीमेट अकाउंट बस खुलवा के दे देती है, यानी आप ट्रेड ना कर सके। उसमें क्या करती है कि अगर उनके मार्केट में स्टॉक्स है तो वो आपको ज़बरदस्ती दे देती है कि आपको ये लेने पड़ेंगे, है ना, इतने इतने दाम पर आपसे निवेश करवाती है। अब आपने निवेश कर दिया, आपके डीमेट अकाउंट में वो चले गए, तो अब आपका ना डीमेट अकाउंट केवल उसी के काम का हो गया है, केवल उन स्टॉक्स के लिए। आप चाहे तो फिर ऐसा भी कर सकते हैं ना कि अगर आपको IPO अप्लाई करना है तो भी आप उस डीमेट अकाउंट का जो है वो यूज़ कर सकते हैं इसी ASBA से, है ना। तो मेरे ख्याल से मैंने ठीक-ठाक इनफ जानकारी इस वीडियो में दे दी है, और अलग बहुत सारा और अलग और कोई टॉपिक भी अगर मैं इसमें शामिल कर लेता तो ये वीडियो बहुत बड़ी-बड़ी हो जाती और अपनी बड़ी बड़ी वीडियो के लिए काफ़ी बदनाम भी हूँ, तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा था जितना शॉर्ट और स्वीट हो सके उतना इसको बना दूँ और आप लोगों के बीच में इसको जो ये महत्वपूर्ण जानकारी है इसको लेकर आऊँ। इस वीडियो में अगर कुछ मिस हो रहा है ना तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं कि इसमें कुछ ना कुछ मिस है और वो बताएं मुझे कि क्या मिस है। और उसके बाद आ, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है आपको ASBA apply करने में तो भी आप आ, पूछ सकते हैं। अलग-अलग जो है वो बैंक्स के ASBA से आपको अलग-अलग प्रकार की प्रोसेस मिलती है, थोड़ी बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होती। जैसे एस बी आई से अगर आपको करना है तो इंटरनेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं। इसके अलावा योनो से भी जहाँ तक कर सकते हैं। इसके अलावा कोटक महिंद्रा जैसा मैंने आपको बता दिया, एच डी एफ सी या आई सी आई सी आई की इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, है ना। बहुत सारी आप लोगों के पास जो है वो सुविधाएं हैं, आप स्वयं चूज़ कर सकते हैं कि आपको ASBA से करना है तो आप कैसे करें। ध्यान रहे ASBA से आप तभी कर पाएंगे जब संबंधित बैंक में आपका अकाउंट है, यानी कि अगर आपको कोटक महिंद्रा के ASBA का यूज़ करना है तो आपका अकाउंट कोटक महिंद्रा बैंक में होना चाहिए और आप पेमेंट भी वहीं से करेंगे, है ना। तो आ, मेरे ख्याल से ये जो इन, इन्फॉर्मेशन आज के लिए इनफ है। किसी भी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए आप कमेंट बॉक्स को विज़िट करें, अपने सवाल वहाँ पर लिखें, हम बनती कोशिश आपको शीघ्र अतिशीघ्र उसका उत्तर पहुँचाने की कोशिश करेंगे। हम आप सभी से यहाँ पर इजाज़त लेते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।